Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं Sagar University, Hari Singh gaur University sagar का BA Entrance Test का पेपर है। ये BA Entrance Test का जो पेपर है ये काफी इंपॉर्टेंट पेपर है, क्योंकि इसके जो क्वेश्चंस हैं उसको यदि आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चंस को आप जरूर देखें, जीएस पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, आप इसे जरूर देखें। एनीवे, जिन लोगों का पेपर है वो लोग तो इसको देखें ही, लेकिन जिन लोगों का पेपर नहीं भी है वो लोग भी इसको देखें, बिकॉज जीएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो Civil Services का हो, चाहे स्टेट psc, upsc, किसी भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, which economist is divided economics into two branches, micro economics and macro economics. ये काम किसने किया था? ये किया था रैगनर फ्रिश ने। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग याद रखें। रैगनर फ्रिश ने ये डिवाइड किया था, इसको आप लोग याद रखें, macro economics and micro economics. आमतौर पर जो पढ़ते हैं आप लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं यूपीएससी के लिए, जो आपको पढ़ना होता है वो है मैक्रो इकोनॉमिक्स, बिकॉज एक क्लासिकल इकोनॉमिक्स ही बोलते हैं, होलिस्टिक अप्रोच इसमें लिया जाता है। Those all goods which satisfy human wants directly are called. वे सभी वस्तुएं जो मनुष्य की जरूरतों को प्रत्यक्ष रूप से संतुष्ट करती हैं क्या कहलाती हैं? देखिए इसे बोलते हैं उपभोक्ता वस्तुएं, इसे बोलते हैं कंज्यूमर गुड्स। देखा है तो क्वेश्चन काफी आसान है, this is very easy question. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, who is the author of the general theory of employment interest and money book. ये काफी इंपॉर्टेंट बुक है, general theory of employment interest and money. इस बुक के जो ऑथर हैं वो हैं J M Keynes, John Maynard Keynes. इनका नाम बहुत सुना होगा आप लोगों ने, और आई एम श्योर कि आप लोगों ने मैक्रो इकोनॉमिक्स की बुक जरूर पढ़ी होगी। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट बुक। यदि आप हिंदी मीडियम के हैं तो आपने समष्टि अर्थशास्त्र की किताब पढ़ी होगी, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आप लोग जरूर पढ़ें। द टर्म सोशल अकाउंटिंग, हालांकि एनसीईआरटी की है तो आप पढ़े ही होंगे। The term social accounting was first introduced into economics by, social accounting introduce किया गया था हिक्स के द्वारा, तो ये आप लोग याद रखें। वेल देखिए जो नए फ्रेंड्स हैं वो learn services नाम का हमारा Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे क्लासेस की इंफॉर्मेशन शेयर किया जाती है, तो इसके माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। Civil Services के लिए हमारा चैनल प्रॉपर तरीके से डेडिकेट करता है, तो आप, अ, सिविल सर्विस तैयारी कर रहे हैं तो भी हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, है ना। चलिए let's get the next question, just one second hold on. Well अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, fiscal deficit. Fiscal deficit is equal to, इसका सही आंसर है revenue expenditure minus revenue receipt. Fiscal deficit is equal to revenue expenditure minus revenue receipt. अगला क्वेश्चन आपके सामने, general the generally the slope of demand curve. जो डिमांड कर्व होता है इसका स्लोप क्या होता है? यदि इसकी बात करें, देखिए ये डिमांड कर्व है आपका, दैट्स डिमांड कर्व, तो स्लोप इससे क्या है? स्लोप इसका निगेटिव है, तो निगेटिव स्लोप होता है हमेशा डिमांड कर्व का, इसको आप लोग याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला आपके सामने included in the monetary cost. Monetary cost में इनमें क्या इंक्लूड होगा? तो आप बेसिकली, बेसिकली इसमें सारे इंक्लूड होंगे, चाहे एक्सप्लिसिट कॉस्ट हो चाहे इम्प्लिसिट कॉस्ट हो। आप इसमें जनरल प्रॉफिट को भी आप इन्वॉल्व कर सकते हो, यहाँ पे सुटेबल ऑल सारे ही इसमें शामिल कर सकते हैं ऊपर सभी, है ना। अगला question, in which market the commodity has the same price. इनमें से कौन सी मार्केट में जो कमोडिटी है उसका सेम प्राइस होता है? देखिए जब कभी भी मोनोपोली होती है किसी की तो वहां पर ऑब्वियस सी बात है वो हर जगह एक ही प्राइस रखेगा। ऐसे मान लीजिए सपोज करिए किसी की मोनोपोली, मोनो, मोनोपोली का मतलब है एक अधिकार। हालांकि आमतौर पर बहुत सारी जो बिजनेस का गोल होता है मोनोपोली पाने का, यदि उनके पास एक अधिकार होता है तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती है उनके लिए, तो हर जगह वो ऑलमोस्ट सेम ही प्राइस फिर रखते हैं। तो ये सेम प्राइस होने का जो है आप मोनोपोली मार्केट से कनेक्ट कर सकते हैं ना। चलिए let's bring the next question. अगला क्वेश्चन यहाँ पे, there are states of the law of variable properties, तो कितने होंगे? There are states of law of variable properties, तो ये तीन होते हैं। अगला है when the equilibrium price changes, equilibrium price change करती है तो क्या इंपैक्ट होगा? देखिए इसमें या तो सॉरी इंपैक्ट क्या, तो डिमांड चेंज होती है या सप्लाई चेंज होती है या दोनों ही चेंज हो सकती है। तो कुल मिला के आप कह सकते हो सारे ही इसमें पॉसिबिलिटीज हो सकती है। इसका सही आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, what is the population density of Madhya Pradesh? Madhya Pradesh की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है 2011 सेंसस के हिसाब से? हालांकि 2021 के अगले सेंसस डेटा आने थे, हालांकि अभी तक आए नहीं, चूंकि अभी ऑलरेडी सेंसस का डेटा चल करने बेसिकली प्रोसेस चल रहा है, 2022 तक शायद आ जाए। तो 2011 के सेंसस के आधार पे जो मध्य प्रदेश की पॉपुलेशन डेंसिटी है वो है 236 परसेंट, है ना, 236 परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर। तो ये आप लोग याद रखेंगे, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट वन। और भारत की यदि हम बात करें तो भारत की कितनी है आप लोग कमेंट कर बताइए। भारत की है तीन सौ बयासी, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, this also very very important. यदि पूरे भारत की बात करें सबसे अधिक पॉपुलेशन डेंसिटी कौन से राज्य की है तो वो है बिहार की, है ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने है शहर मित्र योजना। शहर मित्र योजना किस चीज से संबंधित है? तो ये याद रहे सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है शहर, शहर मित्र योजना, इसको आप लोग याद रखेंगे, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, let me bring the next question, just one second. Where is the headquarter of Madhya Pradesh Finance Corporation? Madhya Pradesh Finance Corporation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये है इंदौर में। हालांकि इंदौर को मिनी बॉम्बे भी बोलते हैं। Which is the highest female literacy district of Madhya Pradesh? देखिए मध्य प्रदेश में हाईएस्ट लिटरेसी जो है यदि हम देखें साक्षरता, साक्षरता में याद रहे सात वर्ष से ऊपर उम्र के जो बच्चे होते हैं, उन ऊपर उम्र के जो लोग होते हैं उनको काउंट करते हैं लिटरेसी में, साक्षरता में। और दूसरी कंडीशन यहाँ पे यह है कि यदि हम ओवरऑल लिटरेसी की बात करें तो यहाँ पे जबलपुर टॉप में है, लेकिन यदि हम बात करें फीमेल लिटरेसी में तो यहाँ पे सबसे टॉप में भोपाल है, और भोपाल की जो है 74.9% लिटरेसी रेट है, और उसके बाद जबलपुर है, फिर उसके बाद इंदौर है। तो बीजेआई आप लोग याद रखेंगे। तो फीमेल लिटरेसी में भोपाल टॉप में है, लेकिन हम बात करें ओवरऑल लिटरेसी में तो यहाँ पे जबलपुर टॉप में है, ठीक है। अगले क्वेश्चन हमारे सामने है, the largest soybean producing region of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में लार्जेस्ट सोयाबीन प्रोड्यूसिंग रीजन कौन है? देखिए सोयाबीन का प्रोडक्शन आमतौर पर सबसे अधिक मालवा रीजन में ही होता है, तो ये थोड़ा सा आप लोग याद रखें, this the very important one. Dhar है, है ना, उज्जैन है, मंदसौर है, ऐसे रीजन में बेसिकली काफ़ी ज़्यादा उत्पादन होता है किसका, सोयाबीन का, है ना।
The technique of presenting data by pictograph, pictogram, the technique of presenting data by pictograms was developed by, ये लाया गया था ऑटो न्यूराथ के द्वारा। तो ऑटो न्यूर्थ जो है इनके द्वारा ही लाया गया था, इसको आप लोग याद रखेंगे। पिक्टोग्राम इनको सबसे पहले टेक्निक लाई थी, ये वीना के हैं, तो ये भी आप लोग याद रखें। That's also very important question. चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, let's bring the next question. पूछा गया 50 परसेंटाइल ये क्या होता है? देखिए मीडियन में देखिए 50 परसेंटाइल होता है, परसेंटाइल क्या होता है? परसेंटाइल और परसेंटेज में डिफरेंस होता है। परसेंटाइल का मतलब ये होता है कि 50% लोग आपसे नीचे हों। सपोज करिए मेरा यदि 90 परसेंटाइल आता है, इसका मतलब ये है कि 90 परसेंटाइल में यहाँ पर 90% लोग मेरे से पीछे हैं। मतलब इसका ज़रूरी नहीं कि मेरा 90% हो, हो सकता है मेरा 30% ही हो, लेकिन 90 परसेंटाइल का मतलब ये है कि 90% लोग मेरे से पीछे हैं। तो 50 परसेंटाइल का मतलब क्या है? 50% लोग आपसे पीछे हैं, तो इसे बोलते हैं मीडियन। तो इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, standard deviation is always calculate from, जो मानक विचलन की गणना हमेशा किससे की जाती है? तो याद रखिएगा ये हमेशा और हमेशा मीन से की जाती है। मीन मतलब माध्य से की जाती है, है ना। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला, it is believe to be the birth of statistics. तो यदि हम बात करें सांख्यिकी के जन्म कब मनाता है, तो ये मनाता है 1662 में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, है ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने, economic development is the process by which the real national income of an economy increases in the long run. बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है। आर्थिक विकास की प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक अर्थव्यवस्था की वास्तविक राष्ट्रीय आय में, एक अर्थव्यवस्था की वास्तविक राष्ट्रीय आय में दीर्घकालीन वृद्धि होती है। तो ये क्या है, इस ये स्टेटमेंट दिया गया था किसके द्वारा? मेयर एंड बेल्डविन के द्वारा। बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, इसको आप लोग याद रखेंगे, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, let's bring the next question. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, just one second, who propounded the supernova hypothesis of earth origin. पृथ्वी उत्पत्ति की सुपरनोवा परिकल्पना को किसने प्रतिपादित किया? तो ये प्रतिपादित करने का काम किया है होयल ने। होयल ने, होयल बोलते हैं वैसे इनको, तो होयल ने प्रतिपादित किया है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला आपके सामने है, तो let me write down this one, ये है होयल, ठीक है। अगला है आपके सामने Gutenberg discontinuity is located between. Gutenberg discontinuity बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आपने देखा होगा जो अर्थ में डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं, तो लोअर मेंटल और अपर कोर के बीच का जो क्षेत्र है इसे बोलते हैं गटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, गटनबर्ग गुटनबर्ग विच्छेदन, है ना। Who gave the theory of continental drift, महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? ये दिया था अल्फ्रेड वैगनर ने। अल्फ्रेड वैगनर ने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की फिलॉसफी प्रोपाउंड की थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, who coined the word plate, plate, plate tectonic theory आप सुना होगा, तो ये है टूजो विल्सन, इनका नाम पूरा है जॉन टूजो विल्सन, इनके द्वारा ये प्रोपाउंड किया गया था, ये आप लोग याद रखेंगे, है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, the point at which the earthquake originates is also known as, इसे क्या बोलते हैं? एपिसेंटर। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, तो आप लोगों ने देखा ही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, the rocks formed by cooling of lava, the rocks formed by cooling of lava is, तो ये क्या होगा? इग्नियस रॉक होगी। बहुत अच्छी, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आग्नेय चट्टाने। Which the following is an example of glacial deposition? Glacial deposition का एग्जांपल कौन है इसमें? देखिए यहाँ पर देखा जाए तो इसका बेस्ट एग्जांपल आएगा ऑल ऑफ this, because यहाँ पे ड्रमलिन्स हैं, ग्लेशियल डिपोजिशन की बात कर रहे हैं। तो basically that's, uh, basically, uh, we can say, तो इसके बेस्ट एग्जांपल की हम बात, इसके बेस्ट की हम बात करें तो यहाँ पे एग्जांपल में सारे ही कर सकते हैं, ड्रमलिन्स हैं, मोराइंस हैं। अभी देखिए ड्रमलिन्स और मोराइंस तो आते हैं, हमक को भी लगभग काउंट कर सकते हैं हम ग्लेशियल डिपोजिशन में, तो इसका सही आंसर होगा सारे ही इसमें काउंट कर ले जाएंगे, है ना। वैसे ऐसे क्वेश्चन में ऑल ऑफ the ही सही आंसर होता है। Which the following is not a depositional landform, इनमें से कौन सा डिपोजिशनल लैंडफॉर्म नहीं है? देखिए इसमें जो नैरो रिज होती है जिसको बोलते हैं आरएटी, तो ये तो बेसिकली सवाल ही नहीं उठता। बाकी एलुवियल फैन है, फ्लड प्लेन है, डेल्टा, ये सारे के सारे डिपोजिशनल लैंडफॉर्म है। लेकिन अरेटे की बात करें, नैरो रिज होती है, तो इसका कोई मतलब ही नहीं डिपोजिशनल लैंडफॉर्म के रूप में। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, just one second hold on. Okay, यहाँ पूछा गया है तरन लेक्स, ये जो लेक्स होती हैं आप फॉर्म बाय विच एजेंट, तो ये ग्लेशियर के द्वारा फॉर्म की आती हैं, इसको आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, let bring the next question. Which of the following landforms is generated by erosional process? Erosional process कौन सा फॉर्म होता है? तो देखें इसमें देखा जाए तो ये इंट्रेंच्ड मिनेंडर भी है और मिनेंडर भी है, तो इसमें बेसिकली यहाँ पर दो दो ऑप्शन बेसिकली इरोजनल प्रोसेस के थ्रू आप सही कह सकते हैं, इंट्रेंच्ड मिनेंडर भी है, मिनेंडर भी है, but we can go with intrenched meander because ये तो प्रॉपर तरीके से बहुत ही फोर्स तरीके से इरोजन होता है यहाँ पे, तो इंट्रेंच्ड मिनेंडर वी कैन से आरोपित मेंडर। मेंडर क्या होता है? ये एक प्रकार से, एक प्रकार से ऐसे ऐसे शेप बन जाते हैं, है ना। Any which of the rocks types does not have a humus, तो इसमें इग्नियस रॉक्स की बात करें यहाँ पे ह्यूमस नहीं होता है। Who propounded the term geographical cycle of erosion? Geographical cycle of erosion का जो uh, ये टर्म प्रोपाउंड किया था ये डब्ल्यू एम डेविस ने किया था, ये आप याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, what is the scale used for measuring the intensity of earthquake? तो इंटेंसिटी मेजर करने के लिए क्या होता है? रिक्टर स्केल होता है, ये तो आप जानते ही हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। What is the line that joins the places where earthquake shocks arrives at the same time? तो ये क्या होता है? इसे बोलते हैं होमोसेमल्स। क्या बोलते हैं? होमोसेस्मल्स। अगला है आपके सामने, what is the instrument used for earthquake monitoring? तो ये आपका सिस्मोग्राफ हो गया है ना, रिक्टर स्केल मेजर करते हैं। अगला आपके सामने टोटल स्टेशन, देखिए ये टोटल स्टेशन अलग चीज होता है, सिविल इंजीनियर्स इसका इस्तेमाल करते हैं। Large sea waves generated by the earthquake in the sea are known as, that's called tsunami. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, let's bring the next question.
क्वेश्चन पूछा है which of these is not a green house gas. अब ग्रीन हाउस गैस में कौन सी नहीं, तो वाटर वेपर भी ग्रीन हाउस गैस में आती है, आपको पता होना चाहिए। मीथेन भी आती है, कार्बन डाइऑक्साइड आती है। तो इसमें देखा है तो which of these is not a green house gas, तो इसमें देखा है सारे ग्रीन हाउस गैस है, तो none of these right answer for this question. अगला है which of these layers record inversion of temperature on regular basis. तो इन्वर्जन में बात करें तो ये कौन सा होता है, तो इसकी बात करें तो इसका सही आंसर होगा। तो ऐसे क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो यहाँ पर इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर का मतलब होता है कौन सी परत में नियमित आधार पर तापमान विलोमता रिकॉर्ड की जाती है, मतलब टेम्परेचर घट रहा है। यदि आप यहाँ पे देखें तो ओजोन स्फीयर की यदि हम बात करें तो ये स्ट्रेटोस्फीयर का पार्ट होता है, तो यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ रहा होता है। Temperature is basically raising over here, तो यहाँ पर टेम्परेचर रेज कर रहा होता है। बट यदि हम बात करें ट्रोपोस्फियर और मेसोस्फीयर की बात करें तो यहाँ पे दोनों लेयर में टेम्परेचर घट रहा होता है। तो these are the both two answers, troposphere mesosphere दोनों में टेम्परेचर जो है घटता हुआ रिकॉर्ड किया जाता है। तो यदि हम इस क्वेश्चन में सही आंसर की बात करें तो आंसर मेसोस्फीयर भी हो सकता है, ट्रोपोस्फियर भी हो सकता है, दोनों आंसर पॉसिबल हो सकते हैं। हाइग्रोमीटर की बात करें, हाइग्रोमीटर जो है ये is use for measuring the, तो ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हाइग्रोमीटर काफ़ी महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट होता है। On which the following date sun is closest to the earth. देखिए समर सोलिस्टिस, विंटर सोलिस्टिस और ये इक्विनॉक्स दोनों अलग चीज़ें हैं। हम बात कर रहे हैं sun is closest to the earth, इसका मतलब ये है कि मान लीजिए जो ये मान लीजिए सन है और यहाँ पे अर्थ है, ये यहाँ पे रोटेट कर रही है ना, तो जो ये एक जगह होती है ये जहाँ पे जो अर्थ की जो डिस्टेंस होती है ये सन से सबसे कम होती है, तो दैट्स कॉल्ड थर्ड जनवरी। इसका सही आंसर क्या होगा, थर्ड जनवरी है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, let me bring the next question to you. Okay, तो यहाँ पूछा गया from which place in the Indus Valley civilization has remains of the great bath come to light. तो ये है मोहनजोदड़ो। हालांकि मोहनजोदड़ो की बात करें इसे मृतकों का टीला ही बोलते हैं, one of the largest, that's largest Indus Valley civilization sites, you know what that. ये एज ऑफ नो कहाँ पे है ये आपको कमेंट कर बताना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, who wrote the Prayag Prashasti. Prayag Prashasti लिखा है हरिसेन ने, तो ये आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, which the following is the oldest Veda. Oldest कौन सा है, ऋग्वेद है, है ना। ऋग्वैदिक काल, दैट्स कॉल्ड वैदिक काल हम बोलते हैं जिसे। इसके पहले आर्यन सिविलाइजेशन था, सॉरी इसके पहले जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन था, उसके बाद आता है आर्यों के आगमन के बाद स्टार्ट होता है वैदिक काल, है ना। वैदिक काल के बाद फिर उत्तर वैदिक काल, all of you know about that. Anyway अगला क्वेश्चन आपके सामने, under the aegis of which king is the first Buddhist council held. तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल ऑर्गेनाइज हुई किसके टाइम में, अजात शत्रु के टाइम में। तो ये आप याद रखेंगे, अजात शत्रु हालांकि ये लॉर्ड बुद्धा के समकालीन माने आते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। इनके पिता का नाम क्या था, इनके पिता का नाम था बिंबिसार, है ना। बिंदुसार की बात करें, बिंदुसार जो चंद्रगुप्त मौर्य है उनके बेटे का नाम है, और बिंबिसार जो है ये हर्यक वंश के थे, है ना। चलिए सो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, let me bring the next question to you.
यहाँ पूछा गया है चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे, तो चौबीसवें तीर्थंकर की बात करें तो ये कौन थे, महावीर स्वामी थे, ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। आपको कमेंट में बताना है पहले तीर्थंकर कौन थे, प्लीज डू कमेंट बिलो। हालांकि इनका जो सिंबल किए थे हम बात करें, इनका सिंबल क्या था, इनका सिंबल था लॉयन। तो यहाँ पे हर एक जो तीर्थंकर थे उनका एक सिंबल हुआ करता था। तो पहले तीर्थंकर का आपको नाम भी बताना है और कमेंट करके बताना है कि उनका सिंबल क्या था। Stupa of Sanchi is an example of, Sanchi के स्तूप की बात करें एग्जाम्पल है मॉडर्न आर्किटेक्चर की, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, the famous astrologer of Gupta period is कौन है, ये हैं वराह मिहिर, तो ये आप जानते ही हैं। Rudradaman belongs to which dynasty, Rudradaman belongs to which dynasty, ये हैं शक रूलर। हालांकि आप बता सकते हैं कि किससे झगड़ा हुआ था, किससे लड़ाई हुई थी, आप ये भी कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ओके यही क्वेश्चन है, जस्ट वन सेकेंड। अगला Pulakeshin two was ruler of which dynasty, Pulakeshin द्वितीय जो है कौन से वंश के राजा थे, तो ये हैं चालुक्य। तो ये क्वेश्चन तो बहुत सिंपल होते हैं हिस्ट्री के, हालांकि थोड़ी याद रखना मुश्किल होता है। अगला है Qutubuddin Aibak started the construction of Qutub Minar in Delhi, सही है, चलो ठीक है, ये तो सही हो गया। अगला आपके सामने है the construction of Qutub Minar was completed during the reign of Iltutmish, तो ये भी बेसिकली आप कह सकते हो सही है। अब both A and B are the true and R is the correct explanation of A. हालांकि यहाँ पे करेक्ट नॉन करेक्ट का कोई मतलब नहीं है उसमें, ऑब्वियस सी बात है, there is not a explanation meaning, तो ए आप सही कर सकते हो, हालांकि इसमें कोई उसका एक्सप्लेनेशन का आपस में करेक्शन नहीं है, बट फिर भी still we can say A is right answer for this question. तो ये रहे पचास क्वेश्चन, अगले पचास क्वेश्चन जो है अगले वीडियो में डाले जाएंगे। आपको, आपको यहाँ पर यदि कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, तो डेफिनेटली उसको अगले वीडियो में हम इनकॉर्पोरेट करेंगे। डिस्कशन को वाइंड अप करते हैं। जो हमारे नए फ्रेंड्स हैं उनसे ज़रूर गुजारिश है कि वो हमारा Telegram Group जो है learn services आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम वीडियोस के लिंक शेयर करते हैं, तो आप उसके माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। यदि आप यूपीएससी या स्टेट psc की तैयारी करते हैं तो भी आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। सभी अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा वीडियो, जिससे उनको इन्फॉर्मेशन मिल पाए कि इसका जो Answer Key है वो कैसे है। डिस्कशन में वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं आप लोग फिर जल्दी। जो अगला पार्ट है अगले पचास क्वेश्चन के Answer Key मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। मिलते हैं फिर, तब तक बाय एंड टेक केयर।